तो देखना है कि सबसे पहले इस थाली को खाली कौन करता है। जो सबसे पहले इस थाली को खाली करेगा, इनाम राशि का हकदार वही होगा।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है।
अमेजिंग ALLAHABADI यूट्यूब चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, सामने प्लेट में ग्रीन मटन, चावल और तंदूरी रखा हुआ है। मतलब आज जो चैलेंज होने चल रहा है, ग्रीन मटन, चावल और तंदूरी खाने का चैलेंज होने चल रहा है। यह चैलेंज कैसे लगेगा, आइए पवन जी से मिलकर बात करते हैं।
अमेजिंग ALLAHABADI यूट्यूब चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पर ग्रीन मटन तंदूरी रोटी और चावल लगा हुआ है। तो आज हमारा ग्रीन मटन तंदूरी रोटी चावल eating challenge है और इस चैलेंज में फूलचंद जी और यसीन जी दो चैलेंजर बैठ चुके हैं। देखते हैं दोनों चैलेंजरों में फर्स्ट कौन आता है, कौन दो हज़ार रुपये की राशि लेकर के जाता है।
बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, ग्रीन मटन, चावल और तंदूरी के इस चैलेंज में दो महायोद्धा बैठ चुके हैं। एक तरफ है फूलचंद और एक तरफ है मोहम्मद यसीन। तो जो सबसे पहले इस थाली को खाली करेगा वो लेकर जाएगा दो हजार रुपये का नगद पुरस्कार, और जो नहीं खा पाएगा, जो सबसे पहले नहीं खा पाएगा वो ग्रीन मटन, चावल और तंदूरी का स्वाद लेकर ही जाएगा। तो देर न करके पवन जी, हम चाहेंगे कि टाइमर को चालू कर दिया जाए।
शुरू हो जाइए भैया।
और यहाँ पर टाइमर चालू हो चुका है। टाइमर चालू होते ही मोहम्मद यसीन जी पूरी तरह से घुमा चुके हैं थाली को,
दोनों लोग प्लेट को घुमा लिए हैं। देखते हैं स्टार्टिंग तंदूरी रोटी से कर रहे हैं। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है और देखते हैं कहाँ तक चैलेंज को लेकर जाते हैं।
और बहुत ही स्लो मोशन में फूलचंद जी चल रहे हैं।
और पांच तंदूरी रोटी चावल और ग्रीन मटन को सबसे पहले कौन उड़ाता है।
और यहाँ पर स्लो मोशन की आवश्यकता नहीं, यहाँ पर स्पीड की आवश्यकता है।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है,
तो देखना है कि सबसे पहले इस थाली को खाली कौन करता है। जो सबसे पहले इस थाली को खाली करेगा, इनाम राशि का हकदार वही होगा।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है और दोनों ही चैलेंजर फॉर्म में है। बहुत बढ़िया।
बहुत गजब तरीके से दोनों लोग स्टार्टिंग किए हैं। अभी एक्सल पावर दोनों में किसी में नहीं देखा जा रहा है। अभी स्लो पोजीशन में चल रहे हैं।
लेकिन तंदूरी रोटी में एक्सल पावर नहीं लगा पाएंगे चावल की तरह। चावल होता है तो फटाफट मतलब खाते हैं, लेकिन तंदूरी रोटी को जब तक कूचेंगे नहीं तब तक फिनिश नहीं कर पाएंगे।
बहुत गजब तरीके से दोनों लोग बहुत ही गजब साहस लगाकर बैठे हुए हैं।
इसलिए तंदूरी रोटी को
और जो साहस लगा के बैठे हुए हैं, इसी साहस की आवश्यकता है, इसी धैर्य की आवश्यकता है। अगर यह साहस और धैर्य बना रहेगा तो आज दो हजार रुपये दो में एक लोग जरूर जीत कर जाएंगे।
और मटन भी काफ़ी गला हुआ है
तो देखना है कि यह पैसा फूलचंद जीतते हैं या मोहम्मद यसीन जी जीतते हैं।
और मटन भी बहुत गला, बहुत बढ़िया बना हुआ है, बना हुआ है नहीं। और फूलचंद जी बिल्कुल <laughs>
अभी, अभी उन लोगों को डिस्टर्ब मत करिए, आप अपने टारगेट पर ध्यान दीजिए और चैलेंज को पूरा कीजिए। जो सबसे पहले इस थाली को खाली करेगा वो दो हजार रुपये का इनाम पाएगा। तो देखना है कि इस इनाम को फूलचंद ले जाते हैं या मोहम्मद यसीन।
देखते हैं कौन उड़ाता है, कौन दो हज़ार रुपये की राशि लेकर के जाता है, कौन सिर्फ ग्रीन मटन तंदूरी रोटी चावल का आनंद लेकर के जाता है। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है और बहुत बढ़िया धैर्यपूर्वक फूलचंद जी लगे हुए हैं और फूलचंद जी जो फोकस दिखाना चाहिए उसी फोकस पे डटे हुए हैं। बहुत बढ़िया।
और फूलचंद और फूलचंद जी का जो एक्सल पावर लगना चाहिए था वो लग चुका है लगभग लगभग।
हाँ।
और इस एक्सल पावर के साथ फूलचंद जी बढ़त बना भी चुके हैं। तो देखना है कि फूलचंद मोहम्मद यासीन जी को हराते हैं या मोहम्मद यासीन फूलचंद जी को हराते हैं।
और दो मिनट के अंदर दो तंदूरी रोटी फिनिश करके तीसरी तंदूरी रोटी ये लोग खा रहे हैं। बहुत बढ़िया।
और ये सलाद है कि मुंह में जाने का नाम नहीं ले रहा है, फूलचंद जी के मुंह से बाहर निकल के भाग रहा है।
और यसीन जी फूलचंद जी को देख के थोड़ा सा चौंक रहे हैं। बहुत बढ़िया।
बहुत गजब। और इस समय दोनों चैलेंजर बहुत ही गजब तरीके से इंजॉयमेंट के साथ इस चैलेंज को पूरा करने में लगे हुए हैं। तो जो सबसे पहले मंजिल तक पहुंचेगा दो हज़ार रुपये उनका इंतजार कर रहा है और दो हज़ार रुपये उनके जेब में जाने के लिए तैयार है। लेकिन यहाँ पर देखना है कि सबसे पहले मंजिल पर फूलचंद पहुंचते हैं या मोहम्मद यासीन। जो सबसे पहले इस थाली को खाली करेगा वो दो हज़ार रुपये का नगद पुरस्कार पाएगा।
और तीन मिनट के करीब समय पहुंचता हुआ और इन लोगों की स्पीड जो है थोड़ी सी डाउन होती हुई।
जब जब टंकी भरने लगती है, जैसे जैसे टंकी भरने लगती है, स्पीड थोड़ा सा स्लो होना चालू हो जाता है। तो अगर फूलचंद जी स्पीड को अगर स्लो रखेंगे तो 100 परसेंट मोहम्मद यासीन जी इनको हरा देंगे।
लेकिन आज फूलचंद जी कमर कस के बैठे हुए हैं तो चैलेंज में बिन करके ही छोड़ेंगे।
और जो तरीका लगाना चाहिए तो मोहम्मद यासीन जी के साथ बैठे फूलचंद जी उस तरीके को लगा दिए हैं और लग भी रहा है कि मोहम्मद यासीन जी पीछे भी चल रहे हैं।
बहुत बढ़िया। और यसीन जी बार बार फूलचंद जी को देख रहे हैं, कैसे पीछे पड़ रहे तो अब एक्स्ट्रा एक्सीलेटर पावर में आ चुके हैं यसीन जी।
गजब। अब देखना है कि शेर के ऊपर सवा शेर सवार होता है कि नहीं। तो फूलचंद जी सवा शेर बन जाइए और शेर को पीछे कर दीजिए।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है। और दोनों ही चैलेंजर बहुत उत्साह से चैलेंज में बैठे हुए हैं।
बहुत गजब तरीके से दोनों लोग इस ग्रीन मटन और चावल तंदूरी के चैलेंज में चैलेंज को स्वीकार करके चैलेंज को मंजिल की ओर लेकर भागे जा रहे हैं। तो देखना है कि सबसे पहले मंजिल पर पहुंचता कौन है और जो सबसे पहले मंजिल पर पहुंचेगा दो हज़ार रुपये इनाम पाएगा और दो हज़ार रुपये पाने के लिए इस थाली को खाली करना पड़ेगा और जो सबसे पहले इस थाली को खाली करेगा वो इनाम का हकदार होगा।
बहुत बढ़िया।
तो यहाँ पर ये देखना है कि इनाम फूलचंद जी के जेब में जाता है या मोहम्मद यासीन जी के जेब में जाता है। पवन जी, क्या लगता है जीत किसकी हो सकती है?
ये तो वक्त ही बताएगा, हम ऐसे नहीं बता सकते ना। अगर हमें ही पता होता तो पहले ही पैसा देते हैं, इन लोगों को चैलेंज क्यों कराते हैं।
बहुत गजब,
बहुत बढ़िया और बहुत धैर्यपूर्वक।
बहुत गजब तरीके से दोनों लोग जुटे हैं। जिस हौसले को लगाना चाहिए था फूलचंद जी उस हौसले को लगा चुके हैं और मोहम्मद यासीन जी भी फूलचंद से कम नहीं है और मोहम्मद यासीन जी को हराना सबके बस की बात भी नहीं है।
और दोनों चैलेंजर
तो देखना है कि आज फूलचंद क्या करिश्मा करते हैं और मोहम्मद यासीन जी क्या गुल खिलाते हैं।
और दोनों ही चैलेंजर फोकस कर रहे हैं, सिर्फ मटन पे फोकस कर रहे हैं।
वो सोच रहे हैं कि अगर रास्ते के रोड़े को हटा दिया जाएगा तो जीत हासिल हो जाएगी। तो मतलब जो ब्रेकर है, मटन ब्रेकर का काम कर रहा है, उस ब्रेकर को हटाने में भी मस्त हैं। तो ब्रेकर हटा देंगे तो हंड्रेड परसेंट स्पीड लग जाएगी इस चैलेंज में।
बहुत बढ़िया। और ब्रेकर में लगे हुए हैं दोनों चैलेंजर और बहुत सूझबूझ के साथ धैर्यपूर्वक दोनों चैलेंजर चैलेंज को पार्टिसिपेट कर रहे हैं।
बहुत गजब तरीके से। और फूलचंद जी जो एक्सल पावर लगाना चाहिए था उस एक्सल पावर को छोड़ना नहीं चाहते हैं, लगा के बैठ चुके हैं। जो शुरू से जो एक्सल पावर लगाते हैं फूलचंद जी, उस एक्सल पावर को लेकर जाते हैं अंत तक और वही उनको जिताता भी है।
और मटन पालक जो है बहुत जायकेदार दिख रहा है, बहुत मज़ेदार। और इन लोगों को चैलेंज के बाद पूछते हैं कैसा बना हुआ है।
तो सभी दर्शक भी, सभी दर्शकों से भी मेरा निवेदन है कि अगर आप लोगों के पास हमारा यह वीडियो पहली बार जा रहा है तो आप लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट करिएगा इन दो बहादुर चैलेंजरों के लिए।
और फ्री में चैनल को सब्सक्राइब करके ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस को आनंद लेते रहिए आप लोग।
बहुत गजब। और इस समय दोनों लोग दौड़ चुके हैं और फूलचंद जी चावल की जो डूढ़ी है उसको पूरी तरह से फोड़ दिए हैं और चावल को खींच लिए अपनी तरफ। अभी मोहम्मद यासीन जी लगे हुए हैं तो ब्रेकर में, तो देखना है कि सबसे पहले इस थाली को खाली कौन करता है, मोहम्मद यासीन खाली करते हैं या फूलचंद। जो सबसे पहले इस थाली को खाली करेगा।
और दोनों ही चैलेंजर ब्रेकर को तोड़ लिए हैं करीब करीब और देखते हैं आगे कौन जाता है। और छः मिनट चालीस सेकंड के इस टाइम के में अभी ये लोगों की प्लेट अभी खाली नहीं हुई है, बहुत बढ़िया।
छः मिनट छः मिनट पचास सेकंड में तंदूरी तो पूरी तरह से समाप्त हो चुका है, मटन पूरी तरह से समाप्त हो चुका है, अब बचा है तो ग्रीन ग्रेवी।
अब ब्रेकर, अब अब ये लोग एक्सल पावर में आएँगे, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है।
और ये देखिए जो हाई वोल्टेज वाली बाइट लगना चाहिए था मोहम्मद यासीन जी उसको लेकर उठा चुके हैं हाई वोल्टेज की बाइट।
और देखते हैं हाई वोल्टेज की बाइट, और हाई वोल्टेज की बाइट लग चुकी है मोहम्मद यासीन जी के, और फूलचंद जी अभी सेट कर रहे हैं, हाई वोल्टेज की बाइट नहीं लगा पाए हैं अभी भी, बहुत बढ़िया।
और उधर फूलचंद जी भी पूरी तरह से बहुत गजब। और फूलचंद जी जो होशियारी दिखाए हैं अपनी तरफ, पूरी चावल को मिला के ग्रेवी में अपनी तरफ कर लिए हैं और बाइट पे बाइट लेते जा रहे हैं, जबकि मोहम्मद यासीन जी अभी चावल को मिक्स कर रहे हैं और इस मिक्सर का जो कमाल दिखाना चाहते हैं इस हाई वोल्टेज बाइट के साथ कमाल दिखा रहे हैं।
बहुत बढ़िया। और दोनों ही चैलेंजर फॉर्म में हैं और देखते हैं करीब करीब। और फूलचंद जी
और फूलचंद जी बढ़त बनाए हुए भी पीछे होते होना पड़ रहा है इनको।
नहीं, फूलचंद के चावल में ब्रेकर है, मटन अभी उसमें मिलाए हैं, इस वजह से आगे नहीं जा पा रहे हैं। अगर मटन नहीं मिलाए होते तो फटाफट खींच जाते चावल को।
बहुत गजब।
<laughs>
और फूलचंद जी कह रहे हैं लग रहा है कि हम आगे जा नहीं पाएंगे।
हाँ।
तो
और यासीन जी के आगे सरेंडर कर दिए हैं अपने आप को।
और यासीन जी के थाली में मात्र दो या तीन बाइट बचे होगा और फूलचंद जी के थाली में लगभग लगभग चार पांच बाइट बचा हुआ। तो मतलब इससे अंदाजा लग रहा है कि मोहम्मद यासीन जी पूरी तरह रेस में दौड़ चुके हैं।
और मटन पालक चावल तंदूरी रोटी eating challenge में यसीन जी विनर हो चुके हैं तो यसीन जी का धन्यवाद करते हैं और इनाम की राशि इनको कैश देते हैं और फूलचंद जी अभी काफ़ी पीछे चल रहे हैं। तो आराम से खा लीजिए फूलचंद जी। तो ग्रीन मटन चावल तंदूरी रोटी के इस चैलेंज में यसीन जी विनर हो चुके हैं तो इनको इनाम की राशि कैश देते हैं।
तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं
ज़्यादा दे दे रहे हैं।
<laughs> मतलब 2000 का चैलेंज था, इनको पूरी नोट की गड्डी पकड़ा दी गई। आज पवन जी बहुत खुश हो चुके हैं। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर ग्रीन मटन चावल और तंदूरी के चैलेंज में दो योद्धा आए थे, एक फूलचंद और मोहम्मद यासीन।
हाँ।
तो मोहम्मद यासीन जी जीत हासिल कर लिए हैं। फूलचंद जी भी लगभग लगभग पहुंच चुके थे, लेकिन दो या तीन बाइट से पीछे रह गए और मोहम्मद यासीन जी जीत हासिल कर लिए और इनाम की राशि लेकर बहुत गजब तरीके से दिखा रहे हैं। भैया पैसा पूरा है ना?
हाँ हाँ एक दो तीन चार।
गिन के दिखाइए। और ये देखिए पाँच पाँच सौ की चार नोट पाकर बहुत गजब मुस्कुरा रहे हैं।
तो फूलचंद जी आपको यह चैलेंज कैसा लगा?
बहुत अच्छा चैलेंज लगा।
लेकिन
खाने में बहुत टेस्टी है पर ओवर हो गया इसलिए नहीं जा पाया दो बाइक।
हाँ तो फिर भी दो बाइट नहीं कंप्लीट कर पाए थे, फिर भी इनको एक हज़ार रुपये इनाम दे रहे हैं, क्योंकि दो बाइट से आ रहे हैं, दो नोट कम दे रहे हैं।
गजब, बहुत गजब। मतलब जो हौसला दिखाया है उस हौसला के लिए आपको एक हजार रुपए का नगद पुरस्कार मिलता है। इसके लिए बहुत बहुत बधाई हो।
हाँ तो आपको यह चैलेंज कैसा लगा?
हमें चैलेंज बहुत अच्छा लगा और बना भी बहुत टेस्टिंग है। हम दोस्तों से यही कहेंगे कि आप लोग हमेशा वीडियो देखते रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, यार दोस्तों में उसको शेयर करें। पवन जी के वीडियो को आप लोग बराबर देखते रहें।
बहुत गजब।
तो फूलचंद जी जब भी आते हैं एक नए हौसले के साथ आते हैं, जितनी अपना हंड्रेड परसेंट लगाते हैं, जितनी कोशिश रहती है उतना करते हैं, लेकिन फिर भी फूलचंद जी आए, हौसला दिखाया, फूलचंद जी का धन्यवाद करते हैं। और यसीन जी आप इस चैलेंज के लिए क्या कहना चाहेंगे?
बहुत बढ़िया है और बना भी बढ़िया था।
हाँ तो आप हमारे दर्शकों के लिए कुछ कहना चाहेंगे?
दर्शकों को यही कहना है कि सब लोग भाई पवन भाई की वीडियो देखो उसको लाइक करो सब्सक्राइब करो और पवन भाई को आगे बढ़ाइए।
तो इसी तरह से आप लोग हौसला बनाए रहें और एक से एक चैलेंजिंग वीडियो में आते रहें और अपना हौसला दिखाते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।